Finally, after two years, Loki season two is here. Before explaining Loki season two, in this video we are going to do a quick recap of Loki season first. First season में हमने देखा था कि एवेंजर एंड गेम में लोकी एवेंजर से टेसरेक्ट चुरा के सीधे मंगोलिया के रेगिस्तान पहुँच जाता है और तभी वहाँ कुछ लोग आके उसे TVA which means time variant authority लेके जाते हैं, जहाँ दीवार में लगी टीवी में एक शो चल रहा होता है जिसमें टीवीए के बारे में बता रहे होते हैं कि कैसे हजारों साल पहले सारे यूनिवर्स में एक जंग छिड़ गई थी, जिसकी वजह से सारी टाइमलाइंस एक दूसरे से टकराने लगी, जिससे हर तरफ तबाही होने लगी। और तभी ब्रह्मांड को बचाने के लिए तीन टाइम कीपर्स आए, जिन्होंने सारे यूनिवर्स की टाइमलाइंस को एक साथ मिलाकर एक सेक्रेट टाइमलाइन बनाई। और तभी से टाइम कीपर इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि सेक्रेट टाइमलाइन के अलावा कोई और टाइमलाइन ना बन पाए। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है और इसे प्रिवेंट करने के लिए टाइम कीपर्स ने टीवीए को बनाया। टाइमलाइन में छेड़छाड़ करने वालों को वेरिएंट कहते हैं और क्योंकि लोकी ने टेसरेक्ट चुरा के दूसरी टाइमलाइन क्रिएट कर दी थी, इसलिए उसे टीवीए में लाया गया था। यहाँ हमें शो के न्यू कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराते हैं। टीवीए की जज रेवोना रेंसलेयर, जो लोकी को रिसेट करने की सज़ा सुनाती है। पर तब तक यहाँ टीवीए का एजेंट मॉर्बियस आ जाता है, जो लोकी को अपने साथ ले जाता है। लोकी टीवीए से भागने की कोशिश करता है, बट उसे पता चलता है कि यहाँ टाइम स्टोन भी किसी काम के नहीं है, इसलिए वो टीवीए से भागने की कोशिश छोड़ देता है। आगे चलकर लोकी मॉर्बियस के साथ मिलके लोकी के उस वेरिएंट को पकड़ने की कोशिश में लग जाते हैं जो दूसरी टाइमलाइंस में छेड़छाड़ कर रहा होता है। लोकी को रिसर्च करने पे पता चलता है कि वो वेरिएंट ऐसी जगह छुप रहा है जहाँ कोई अपोकलिप्स आने वाला है, जिससे कि वो जगह ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ऐसा करने से सेक्रेट टाइमलाइन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। काफ़ी ढूँढने के बाद उन्हें पता चलता है कि वो वेरिएंट 2050 के अलाबामा में छुपा है, जहां हमें पता चलता है कि वो वेरिएंट दूसरे टाइमलाइन की फीमेल लोकी है, जिसका नाम सिल्वी है। यहाँ सिल्वी सेक्रेट टाइमलाइन को बर्बाद करने के लिए टीवी की बहुत सी टाइमलाइन रीसेट मोड पर डालकर अलग-अलग टाइमलाइन में भेज देती है, जिससे सेक्रेट टाइमलाइंस में बहुत सी ब्रांचेस बनने लगती हैं। और सिल्वी टेम्पेट की मदद से पोर्टल खोलकर टीवीए चली जाती है, जिसके पीछे पीछे लोकी भी टीवीए आ जाता है। यहाँ सिल्वी टाइम कीपर्स को ढूँढने जाती है। जैसे ही वो गेट पे पहुँचते हैं वहाँ रेवोना आ जाती है, जिससे बचने के लिए लोकी एंड सिल्वी 2077 में एक टूटे हुए मून पर आ जाते हैं, जिससे कुछ ही देर में एक ग्रह टकराने वाला है, जिसकी वजह से ये मून ख़त्म हो जाएगा। अब वो दोनों मिलकर यहाँ से निकलने का प्लान बना रहे होते हैं। यहाँ सिल्वी लोकी को टीवीए के कुछ सीक्रेट बताती है, जैसे टीवीए में काम करने वाले सभी लोग असल में खुद वेरिएंट हैं, जिनकी मेमोरी मिटाकर उन्हें टीवीए का एजेंट बना दिया गया है। जिस स्पेस रॉकेट से वो वापस जा सकते थे, वो किसी वजह से डिस्ट्रॉय हो जाता है, क्योंकि अब उनके पास वापस जाने का कोई प्लान नहीं था, इसलिए वे मून का डिस्ट्रॉय होने का वेट करते हैं। यहाँ सिल्वी लोकी को बताती है कि कैसे टीवीए उसे बचपन में उसके घर एसगार्ड से उठा के ले आए थे, जहाँ से वो बचकर भाग गई थी और तब से वो टीवीए से छुप रही है और इसीलिए वो टीवीए को ख़त्म करना चाहती है। Because of their closeness timeline में चेंजेस होने लगते हैं, जिसकी वजह से टीवीए को उनकी लोकेशन का पता चल जाता है और वे उन्हें पकड़कर टीवीए ले आते हैं। यहाँ लोकी मोबियस को सच्चाई बताना चाहता है कि टीवीए के एजेंट्स भी वेरिएंट हैं और उन्हें टाइम कीपर्स ने नहीं बनाया, पर मोबियस लोकी की बातों पर बिलीव नहीं करता है। जब मोबियस रेवोना के पास जाता है तो उसे उसकी बातों से रेवोना पर शक होने लगता है, इसलिए वो अपने साथ रेवोना का टेम्पेट चुरा के ले आता है। उसे चेक करने के बाद मोबियस को लोकी की बातों पर बिलीव होता है, इसलिए वो लोकी को टाइम लूप से बाहर ले आता है। पर बाहर आते ही रेवोना उनके सामने आ जाती है और वो मोबियस को भी प्रून कर देती है और सिल्वी और लोकी को टाइम कीपर के पास ले जाती है, जहां वो उन्हें रीसेट करने ही वाले होते हैं। तभी वहां एजेंट हंटर बी फिफ्टीन आ जाती है और वो लोकी और सिल्वी की हेल्प करती है बाकी एजेंट्स के साथ फाइट करने में। गुस्से में सिल्वी टाइम कीपर्स में से एक मेंबर का सर काट देती है, जिससे उन्हें पता चलता है कि वो टाइम कीपर्स नहीं है, दे आर जस्ट रोबोट्स. अभी रेवोना लोकी को भी प्रून कर देती है, जिसके बाद लोकी वॉइड नाम की एक जगह पर पहुंच जाता है, जहां उसे अपने बहुत सारे वेरिएंट मिलते हैं। दूसरी तरफ टीवीए में रेवोना सिल्वी को वॉइड के बारे में बता देती है, इसलिए सिल्वी भी खुद को प्रून करके वॉइड में पहुंच जाती है। वॉइड में लोकी वहां से निकलने का प्लान बना रहा होता है, बट दूसरे लोकी उसे बताते हैं कि अलायत की नज़रों से बचना बहुत मुश्किल है। अलायत एक मॉन्स्टर है जो वॉइड में रहता है। जब सिल्वी वॉइड में होती है तभी उस पर अलायत अटैक कर देता है, जिसे बचाने के लिए वहाँ मोबियस आ जाता है। इसके बाद मोबियस सिल्वी लोकी से मिलते हैं और एलॉयत को हराने का प्लान बनाते हैं, जिसमें क्लासिक लोकी भी उनकी मदद करता है। लोकी एंड सिल्वी अपनी पावर से एलॉयत को हरा देते हैं, पर इस लड़ाई में क्लासिक लोकी मारा जाता है। फाइनली लोकी एंड सिल्वी को वो पैलेस मिल ही जाता है जहां टीवीए का रियल क्रिएटर रहता है। यहाँ सबसे पहले उन्हें मिस मिनट मिलती है, जो हमने अर्ली एपिसोड्स में देखा है कि वो टीवीए की एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। यहाँ उन्हें पता चलता है कि टीवीए का असली क्रिएटर है ही हू रिमेन्स, जो कि किंग द कॉन्करर का एक वेरिएंट है। यहाँ कैंग उन्हें बताता है कि कैसे उसे पहले से ही फ्यूचर का सब पता है और कैसे उसने ही उनके यहाँ तक आने का रास्ता पेव किया है और फिर कैंग यहाँ उन दोनों को अपने बारे में बताता है कि कैसे उसके वेरिएंट के बीच में एक मल्टीवर्सल वॉल स्टार्ट हुई थी और कैसे उसने हु ही रिमेन्स ने एलॉयड की मदद से बाकी सारे वेरिएंट्स को ख़त्म कर दिया था, जिसके बाद सिर्फ एक कैंग एंड उसकी टाइमलाइन बची थी, जिसकी रक्षा करने के लिए उसने टीवीए को बनाया। अब कैंग उनको दो ऑप्शन देता है। फर्स्ट, या तो वो दोनों मिलकर टीवीए को रन करें या फिर उसे मारकर मल्टीवर्सल वॉर स्टार्ट कर दें। दूसरी तरफ हमें टीवीए में दिखाया जाता है कि रेवोना को पुरानी टीवीए के फाइल्स में कुछ ऐसा दिखता है जिसकी वजह से वो टीवीए से अपना सामान लेकर पोर्टल के थ्रू कहीं और चली जाती है। क्योंकि सिल्वी को कैंग की बातों पर बिलीव नहीं होता है, इसलिए वो उसे मारने के लिए उस पर हमला कर देती है। लोकी उसे रोक देता है। सिल्वी लोकी को इमोशनल करके तभी टेम्पेट से पोर्टल खोलकर उसे वापस टीवीए में भेज देती है और इधर वो कैंग को मार देती है। कैंग के मरते ही सेक्रेड टाइमलाइन में बहुत सारी ब्रांचेस बनने लगती हैं और जब टीवीए में लोकी मोबियस के पास जाता है तो मोबियस उसे पहचान ही नहीं पाता है और तभी लोकी टीवीए की बिल्डिंग को देखता है, जिस पर इस बार टाइम कीपर्स का नहीं बल्कि कैंग का स्टैचू बना होता है। और यहीं पर सीजन वन का एंड हुआ था और इस बार सीजन टू यहीं से स्टार्ट हुआ है, जिसके बारे में हम आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे।